दोस्तों नमस्कार, Profit Guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज स्टॉक मार्केट डेढ़ परसेंट क्यों गिरा, जो एक साइकोलॉजी वाला हम बोल सकते हैं लेवल होता है सत्रह हज़ार का, इसने वो भी क्या कर दिया है, ब्रेक कर दिया है, ठीक है। और मार्केट फिर से एक बार डबल टॉप पैटर्न बनाते देखने को हमें मिल रहा है। ऐसा क्यों हुआ, क्या रीज़न हमें देखने को मिल रहे हैं दोस्तों, उसके पीछे क्या रिपोर्ट है, हम इस वीडियो में दोस्तों पूरी तरीके से कवर करने वाले हैं। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले खाली एक ही चीज़ मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगा, अगर आपने चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करिए, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार का अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो चलिए चलते हैं सडनली मनी कंट्रोल की रिपोर्ट के ऊपर। उससे पहले हम देख लेते हैं दोस्तों Nifty फिफ्टी। Nifty फिफ्टी का अगर आज का हम मोमेंटम देखते हैं, ठीक है, तो सोलह हज़ार नौ सौ पचासी रुपये पे स्टॉक क्या हुआ, वो सॉरी मार्केट क्या हुआ है, क्लोज हुआ है। सत्रह हज़ार दो सौ अड़तालीस का इसका प्रीवियस क्लोज था, ओपन हुआ सत्रह हज़ार दो सौ छिहत्तर पे, मतलब गेपो ओपनिंग लिया, लेकिन उसको होल्ड नहीं कर पाया। हाई भी लगाया सत्रह हज़ार दो सौ अंठानवे, लेकिन लो लगा दिया सोलह हज़ार नौ सौ छाछठ रुपये। अगर इसको पूरा कंपेयर करें हाई टू लो तो दोस्तों 300 पॉइंट का मूवमेंट होते देखने को मिला है। लास्ट पाँच दिन में भी स्टॉक साढ़े तीन परसेंट मार्केट गिर चुका है। एक रिकवरी आई थी, लेकिन वो रिकवरी भी किसी काम की नहीं देखने को मिली है। बड़े बड़े एक्सपर्ट का बस यही कहना था कि सत्रह हज़ार पाँच सौ ब्रेक हो गया है, सत्रह हज़ार छः सौ भी इसने होल्ड कर लिया है। अब यहाँ पर अठारह हज़ार की एक बार फिर से तैयारी कर लीजिए, लेकिन एक बार फिर से दोस्तों मार्केट में बड़ा सा मूवमेंट हमें देखने को मिल रहा है। क्यों देखने को मिल रहा है इतना नेगेटिव मूवमेंट? आपको तो पता ही है दोस्तों कि जो इन्फ्लेशन वो कितना दोस्तों डरावना यहाँ पर मूवमेंट लेके मार्केट में आया। अब इन्फ्लेशन अगर बढ़ा है, ठीक है, तो सबसे पहले तो किसी ना किसी दोस्तों सेंट्रल बैंक को, वो ग्लोबली मार्केट की आप बात कर लो, ग्लोबली मतलब किसी भी देश की बात कर लो, किसी को तो आगे आना था, ठीक है। अगर मैं फेड की बात करूं वो आगे नहीं आया, आरबीआई नहीं आया, लेकिन दोस्तों एक दूसरा देश आगे आ गया। अब हो सकता है कि आने वाले तीन महीने की जब इनकी बैठक रहेगी, एफओएमसी की आप बोल सकते हो, ठीक है, आरबीआई की आप बोल सकते हो, तो इनको तो रेट हाइक करना ही पड़ेगा। मतलब दोस्तों जो बॉन्ड टेपरिंग है वो भी यहाँ पर स्टार्ट होने वाली है, ठीक है। बॉन्ड इंटरेस्ट रेट फिर से हाइक होने वाले हैं, एफडी रिटर्न वो भी हाइक होने वाले हैं। तो डेफिनेटली दोस्तों मार्केट से तो पैसा निकलना कंफर्म है, ठीक है, और पैसा मार्केट से कंटिन्यूसली निकलते हुए देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ऐसे ही कुछ रीज़न है, चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मनी कंट्रोल के साइट के ऊपर लाया हूँ, शेयर बाजार में भारी बिकावली, जानिए वो पाँच बजे जिनकी वजह से सेंसेक्स सात सौ से सात सौ अंकों से ज़्यादा लुढ़का, ठीक है। अगर आप देखेंगे बैंक, ठीक है, क्या बैंक, ऑटो और फाइनेंशियल सर्विसेज कंपनियों के स्टॉक में भारी बिकावली, क्योंकि दोस्तों अगर रेट हाइक होंगे तो इन कंपनियों को ही सबसे ज़्यादा परेशानी होगी, ये आपको पता है, ठीक है। चलिए नीचे देखते हैं।
वो पांच कारण कौन से हमें देखने को मिल रहे हैं। तो ब्लू चिप स्टॉक का प्रदर्शन वो भी सबसे ख़राब देखने को मिला, जिसके कारण और काफ़ी दिक्कत में हमें मार्केट देखने को मिला। इन पांच कारणों का दिख रहा है असर। देखिए डॉलर इंडेक्स कमज़ोर, ठीक है, डॉलर इंडेक्स कमज़ोर ये तो एक मार्केट के लिए काफ़ी अच्छी बात रहती है, ठीक है। जो यूएस डॉलर इंडेक्स रहता है, बुधवार के उच्चतम स्तर से डॉलर इंडेक्स एक फीसदी की गिरावट के साथ कारोबार कर रहा था, ठीक है। बेंचमार्क 10 साल के ट्रेडिंग नोट्स की यील्ड, जो दोस्तों trade trading trade notes yield दोस्तों अगर बनी हुई है, मतलब दोस्तों ये मार्केट के लिए एक परेशानी का कारण है, ठीक है, जो 10 साल की ऊंचाई पे आई है, ठीक है। उसके बाद बैंक ऑफ इंग्लैंड ने बढ़ाई इंटरेस्ट रेट। दोस्तों जो एक इंपॉर्टेंट इकोनॉमी बोला जाता है ग्लोबली मार्केट में, ठीक है, यूएस के बाद जो इसका ही नंबर आता है, ठीक है, आप देख सकते हो क्या लिखा हुआ है, बैंक ऑफ इंग्लैंड चौकान चौंकाते हुए 0.15 फीसदी की बढ़ोतरी के साथ 0.25 फीसदी इंटरेस्ट रेट करने वाला पहला बड़ा ग्लोबल सेंट्रल बैंक बन गया है। कोई की हिम्मत नहीं हो रही थी कि कुछ ऐसा उल्टा काम करे जिससे दोस्तों पूरे ग्लोबली मार्केट पे असर देखने को मिले एक नेगेटिव। लेकिन दोस्तों किसी ना किसी को तो आगे आना था और कभी ना कभी तो आगे आना था, और बैंक ऑफ इंग्लैंड दोस्तों आगे आते देखने को मिला है। वहीं यूरोपियन सेंट्रल बैंक के राहत वापस लेने के एक छोटे से कदम के बाद यूरोप में कमजोरी बनी हुई है। वही देखिए दोस्तों, यूरोप में भी कमजोरी बनी हुई है। कोरोना की तीसरी तीसरी लहर, वहीं संक्रमण के मामले बढ़ने से महामारी की तीसरी लहर के संकेत मिल रहे हैं, ठीक है। आप अगर देखेंगे यूके और दक्षिण कोरिया में रिकॉर्ड नए मामले सामने आए हैं। मतलब दोस्तों ये दो नए देश में एक बार फिर से कोरोना के जो मामले हैं वो हाई पे देखने को मिल रहे हैं। वहीं अमेरिका में कोरोना के मामलों में अच्छी बढ़ोतरी देखी गई। अमेरिका में भी दोस्तों यहाँ पर कोरोना के जो मामले हैं वहाँ पर अच्छी बढ़त देखी गई। ट्रेडर्स को अब प्रतिबंधों का एक नया दौर शुरू होने की आशंका है। मतलब दोस्तों जो सिचुएशन है सेलिंग प्रेशर वाला वो और हमें क्रैश होते देखने को मिल सकता है, ऐसा कुछ बताया जा रहा है। ज़्यादातर इंडेक्स में गिरावट, बॉन्ड मार्केट इंडेक्स की बात करें तो सभी में सभी में सभी में गिरावट के साथ कारोबार कर रहा है, ठीक है। निफ्टी स्मॉल कैप में भी दोस्तों गिरावट है, जबकि निफ्टी मिड कैप में भी कमजोरी बनी हुई है, ठीक है। एनएससी का सबसे ब्रांडेड इंडेक्स 500 उसमें भी गिरावट देखने को मिल रही है, ठीक है। अगर हम देखें तो जेन स्टॉक टेक, ठीक है, ये सब कुछ कंपनियों के नाम है जिनमें काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिली। और उसी के बाद जो आखिरी पॉइंट है, ग्लोबल मार्केट का भी असर। जापान का निकोई में शुरू शुक्रवार को शुरुआती कारोबार में 0.8 फीसदी की कमजोरी बनी हुई, जबकि एक दिन पहले सवा दो परसेंट की अच्छी तेजी के दर्ज की गई थी दोस्तों। सात सप्ताह का सबसे अच्छा दिन देखा गया था काई में दोस्तों, जापान के निकोई में, ठीक है। जापान के बाहर एशिया की बात करें तो दोस्तों ब्रांडेड इंडेक्स में भी दोस्तों ब्रांडेड इंडेक्स में भी काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिली, ठीक है। सेंसेक्स, निफ्टी या हम अगर पूरे ग्लोबली मार्केट को अगर देखें तो काफ़ी ज़्यादा हमें प्रेशर देखने को मिला। तो दोस्तों ये पांच कारण आप लोगों को पता चल गए कि मान लीजिए ग्लोबल, इनमें से सबसे ज़्यादा खतरनाक दोस्तों जो अगर मैं बात करता हूँ जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, वो ये वाला है, ठीक है, आपको देखने को मिल रहा होगा। बैंक ऑफ इंग्लैंड ने बढ़ाई इंटरेस्ट रेट, ठीक है। ये तो दोस्तों कंफर्म था कि इंटरेस्ट रेट बढ़ाना पड़ेगा क्योंकि जो इन्फ्लेशन है काफ़ी ज़्यादा हाई हो चुका है। उसको दोस्तों संभालने के लिए आगे और ना महंगाई बढ़े, इसको संभालने के लिए दोस्तों किसी ना किसी ग्लोबल बैंक को तो आगे आना ही था और वो बैंक ऑफ इंग्लैंड आ चुका है। अब दोस्तों आप देखना पूरे ग्लोबल मार्केट में, पूरे ग्लोबल मार्केट में धड़ाशाय मच जाएगा, सब धीरे धीरे करके अपने इंटरेस्ट रेट हाइक करने लगेंगे। तीन महीने के अंदर अंदर दोस्तों आप देखिएगा, तीन से छः महीने के अंदर अंदर आपको रेट हाइक होते देखने को मिलेंगे। और जो दोस्तों विश्व की सबसे बड़ी इकोनॉमी है दोस्तों, आपको पता होगा यूएस की, वो भी बहुत जल्दी ये कारनामा करने वाली है। सेकंड मेन रीज़न है दोस्तों कोरोना की तीसरी लहर, जो दोस्तों सबको डरा रही है, सबको पैनिक कर रही है, ठीक है। तो ये दो इंपॉर्टेंट पॉइंट आप मान के चल सकते हो जिसके कारण मार्केट में काफ़ी ज़्यादा हमें गिरावट देखने को मिली। उसी के साथ साथ अगर हम ग्लोबली मार्केट देखते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेजर ग्लोबल इंडाइसेस की अगर मैं बात करता हूँ तो आप देख सकते हो इंडिया विक्स के ऊपर तीन हमारे मार्केट जिनमें खतरनाक गिरावट, Dow Jones, S and P five hundred, Nasdaq गिरावट देखने को मिल रही है, ठीक है। उसके बाद अगर देखेंगे तो ऐसा कुछ भी ए, एक भी ऐसा मार्केट नहीं है दोस्तों जिसमें एक परसेंट से ज़्यादा की तेजी हो, आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। उसी के बाद अगर देखेंगे तो यहाँ तो पूरा मार्केट ही लाल दिख रहा है, ठीक है। यहाँ पर भी पूरा मार्केट लाल दिख रहा है। कुछ छोटे मोटे मार्केट है जिनमें दोस्तों हमें क्या देखने को मिल रहा है, चाइना का मार्केट भी अगर देखेंगे तो एक परसेंट से ऊपर मार्केट में गिरावट है, ठीक है। डीजीआई शंघाई की अगर मैं बात करें उसमें भी, हांगकांग की मार्केट में भी गिरावट है, ठीक है। नीचे कराची में, कराची पाकिस्तान में तो छोटी सी हमें दोस्तों तेज़ी देखने को मिल रही है। श्रीलंका के मार्केट में भी आधे परसेंट तक की ही तेज़ी देखने को मिल रही है। और उसी के साथ साथ हमारे जो मेन इंडेक्स है उनको अगर देखते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो निफ्टी बैंक सबसे ज़्यादा परेशानी दोस्तों इनको ही होगी जब रेट हाइक होंगे, ठीक है। ऑटो सेक्टर, क्योंकि दोस्तों बिजनेस देश में भी चलता है विदेश में भी चलता है, ठीक है। फाइनेंशियल सर्विस सेम वही दिक्कत, फाइनेंशियल सर्विस पच्चीस पचास इसमें भी, ठीक है। एफएमसीजी सेक्टर आप देख सकते हो गिरावट। आईटी सेक्टर ने थोड़ा सा दोस्तों यहाँ पर माहौल को संभाला संभाला था लेकिन वो भी संभाल नहीं पड़ा, ठीक है। एक बार फिर से मीडिया सेक्टर दबाव में देखने को मिला। मेटल सेक्टर सेम वही कंडीशन, फार्मा, पीएसयू बैंक, ठीक है। प्राइवेट बैंक की अगर हम बात करें, रियल एस्टेट, हेल्थ केयर और सब में देखा जाए तो भारी भरकम हमें गिरावट देखने को मिली है। कुछ टेक्निकल पॉइंट भी देखते हैं निफ्टी के।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो निफ्टी का अगर हम कुछ दोस्तों टेक्निकल व्यू देखें, ये फ्यूचर का लगाया है, सपोर्ट का नहीं है, ठीक है, ये फ्यूचर का है। तो आप अगर देखेंगे तो एक इंपॉर्टेंट रिजेक्शन पॉइंट था दोस्तों यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर, और उसी के साथ ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल था, ठीक है। अगर आप देखेंगे तो मार्केट ने इस जोन में तो काफ़ी अच्छा खासा ट्रेडिंग किया, क्योंकि दोस्तों मार्केट इस प्रकार से कंसोलिडेट करेगा ही और अभी आगे कंटिन्यू भी कर सकता है। देन उसके बाद मार्केट ने यहाँ पर सपोर्ट बनाया। सपोर्ट की अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पर एक हमें डबल टॉप पैटर्न बनते देखने को मिल रहा है। आप देखिए डबल टॉप पैटर्न बनते ये देखने को मिल रहा है, ये एक सिंगल पैटर्न है, ठीक है, और यहाँ पर रिजेक्शन को टेस्ट किया तो ये डबल टॉप, और अब वही सपोर्ट पे आके क्या हुआ है दोस्तों, मार्केट खड़ा हो गया है। थर्ड टाइम में वो वही सपोर्ट पे मार्केट खड़ा हो रहा है, ठीक है। रिजेक्शन तो एक ही पॉइंट पे दो बार बनाया, ठीक है, लेकिन सपोर्ट तो एक ही लेवल पे एक बार, दो बार और तीन बार। मतलब दोस्तों अगर इस बार गिरावट थोड़ी सी और बढ़ती है तो ये सपोर्ट लेवल दोस्तों आराम से हमें नीचे आते देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये वाला जो सपोर्ट लेवल है ये काफ़ी ज़्यादा सेलिंग प्रेशर को अपने साथ लेके आ रहा है। क्योंकि अगर आप देखेंगे तो ये वाला लेवल भी यहाँ पर इसने ब्रेक किया, ये तेजी आया था तो ऐसा लग रहा था आप यहाँ पर थोड़ा सा रिवर्स मतलब रिवर्सल आ सकता है, एक रिकवरी मोड आ सकता है, लेकिन एक बार फिर से मार्केट में पैनिक सिचुएशन हमें देखने को मिला और ये डबल टॉप पैटर्न देखने को हमें मिल रहा है, ठीक है। तो मतलब गिरावट अभी भी यहाँ पर मार्केट में थोड़ी सी हावी होते देखने को हमें मिल रही है, क्योंकि दोस्तों मार्केट के जो एक्सपेक्टेशन थे सेम वही कंडीशन मार्केट में होते देखने को मिल रही है। मतलब मार्केट जैसा चाह रहा था ना वैसा नहीं हुआ, उसके विपरीत में हुआ, तो डेफिनेटली मार्केट में तो गिरावट दोस्तों कंफर्म देखने को मिलेगी, ठीक है। तो मैं आप लोगों को यही बोलूंगा कि आपको डरना नहीं है, घबराना नहीं है। सबसे पहले बात तो ये है, टेक्निकल पॉइंट भी आपके सामने रखा, ठीक है, क्या न्यूज़ बेस है वो भी मैंने आप लोगों के सामने रखा, ठीक है। बस मैं यही बोलूँगा कि ये छोटा मोटा टाइम फ्रेम है, ठीक है, काफ़ी बुल रन हमने देखा तो थोड़ा सा पैनिक सिचुएशन हमें देखने को मिलेगा। एक बार सभी देश ने अपने रेट हाइक कर दिए, देन उसके बाद मार्केट में सिचुएशन फिर से नॉर्मल हो जाएगी और फिर मार्केट एक, एक बार फिर से हंसता खेलता देखने को हमें मिलेगा, ठीक है। और किसी चीज़ से अगर रिलेटेड कुछ भी चीज़ पूछना है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, प्रॉपर आपकी कमेंट का रिप्लाई दिया जाएगा, ठीक है। तो ये था एक इंटरेस्टिंग फैक्ट दोस्तों जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। आपको ये वीडियो पसंद आया, ठीक है, ये कुछ मार्केट के रीज़न थे जो मार्केट को गिराने में आगे रहे, जो आपको पसंद आए होंगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार का अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।